तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ सत्ताईस सौ रुपये के आसपास का मैंने छोटा सा प्रॉफिट किया है, लेकिन आज का जो प्रॉफिट है वो मैंने यहाँ पर ऑप्शन buying नहीं किया सर। ऑप्शन buying की बजाय मैंने आज के दिन किया है option selling. और Option Selling करने का क्या कारण था और हमें कैसे पता करना चाहिए कि Option Selling करना चाहिए या ऑप्शन buying, तो सब कुछ मैं इसी वीडियो में बताने वाला हूँ। हेलो ट्रेडर्स, तो भाई लोग स्वागत है आपका आज के इस नई वीडियो में। मैं हूं हर्ष और आज मैंने जो प्रॉफिट कमाया वो सुपर ट्रेंड की मदद से कमाया। कल के दिन जो स्ट्रेटजी मैंने आपको बताई थी वहाँ पे सुपर ट्रेंड को मैंने डीपली समझाने की कोशिश की थी और सुपर ट्रेंड को कैसे यूज करते हैं पूरी डिटेल वीडियो मैंने बनाई थी, तो उस वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा अगर आपने नहीं देखी है तो। यहाँ पर मेरी जो स्ट्रेटजी बनी है, यहाँ पर आप देखिए सुपर ट्रेंड ने दो तारीख को ही सिग्नल दिया कि मार्केट का ट्रेंड जो है वो अप साइड में है, हमें कॉल को बाई करना चाहिए। और यहाँ पर तीन तारीख को भी पूरे दिन मार्केट साइडवेज रहा, ठीक है, लेकिन मार्केट ने यहाँ पे गैप अप दिया, तो मतलब कि कॉल साइड में हमें यहाँ पे प्रॉफिट हुआ, ठीक है। अगेन यहाँ पर देखिए आज के दिन क्या हुआ है, आज के दिन भी मार्केट ने गैप अप ओपन किया, ठीक है, मार्केट ने यहाँ पर गैप अप ओपन किया और जो सुपर ट्रेंड है वो अभी भी हमारा कह रहा था कि इसका जो ट्रेंड है वो अप साइड में है, ठीक है, मतलब कि हमें जो trade लेनी है वो केवल कॉल साइड में trade लेनी है। लेकिन मार्केट को मैं जब यहाँ पे लगातार वॉच करता रहा कि भाई कब हमारी कंडीशन बने, कब हमें कोई एक लॉजिक ऐसा दिखे जिसे देखकर हम एक trade ले सकें, लेकिन यहाँ पर मार्केट साइडवेज रहा तो यहाँ पर मैंने कोई भी trade नहीं बनाया क्योंकि मार्केट ऑलरेडी काफ़ी ऊपर आ चुका है। अगर मैं सुपर ट्रेंड के हिसाब से trade करूँ तो मार्केट यहाँ से यहाँ तक आ चुका है, तो इसके हिसाब से मुझे trade लेने में थोड़ी सी झिझक थी, लेकिन मार्केट ने कुछ ऐसा किया जिसकी वजह से मुझे यहाँ पर trade लेना पड़ा। मार्केट ने यहाँ पर एक डाउनफॉल दिखाया, ठीक है, यहाँ पर मार्केट ने इस सुपर ट्रेंड को सपोर्ट बनाया, ठीक है, सुपर ट्रेंड को सपोर्ट बनाया। एंड प्रीवियस में अगर हम देखें तो यही एक ऐसी रेंज है जहां पर मार्केट ने रेजिस्टेंस बनाया था, ठीक है, ये जो रेजिस्टेंस है वो यहाँ पे सपोर्ट का काम किया, ठीक है, तो प्रीवियस रेजिस्टेंस को यहाँ पे सपोर्ट बनाया एंड सुपर ट्रेंड को भी यहाँ पे सपोर्ट बनाया है, तो डबल सपोर्ट मुझे यहाँ पे मिल गया। फिर भी मैं यहाँ पे कॉल को बाई नहीं कर रहा हूँ, मैंने अपना इंतजार किया, मुझे कुछ एक और लॉजिक चाहिए। तो मैंने जब यहाँ पे ऑप्शन चेन को देखा तो ऑप्शन चेन में मुझे यहाँ पे देखा तैंतालीस हज़ार पाँच सौ के स्ट्राइक प्राइस पे ओपन इंटरेस्ट काफ़ी हैवी था, मतलब कि ये जो सपोर्ट है तैंतालीस हज़ार पाँच सौ का, ये वाला जो लेवल है तैंतालीस हज़ार पाँच सौ का, ये लेवल ऑप्शन चेन के हिसाब से नहीं टूटना चाहिए, लेकिन मार्केट ने तोड़ दिया है। जो तैंतालीस हज़ार पाँच सौ के जो सेलर्स हैं, ठीक है, जो नहीं चाहते कि मार्केट इसके नीचे आए, तो उन्होंने यहाँ पे पुश किया, ठीक है, उन्होंने अपनी पोजीशन को शिफ्ट नहीं किया नीचे की साइड में। अगर वो शिफ्ट कर देते तो मार्केट और गिर जाता, उन्होंने पोजीशन को शिफ्ट नहीं किया और मार्केट धीरे धीरे रिकवर करने लगा। तो मुझे यहाँ पे क्या दिखा, मैंने यहाँ पे सिर्फ अपनी GRCB strategy को फाइंड आउट किया कि मुझे चाहिए सिर्फ एक रेड कैंडल। मार्केट ने यहाँ से रिकवर किया एंड यहाँ पे मुझे एक रेड कैंडल मिल गई सर, ठीक है। और मेरी सिंपल सी स्ट्रेटजी है रेड कैंडल की कि अगर किसी रेड कैंडल का ब्रेकआउट ऊपर की साइड में होता है, किसी का नहीं, मार्केट अगर मार्केट नीचे सपोर्ट लेके जा रहा है और सपोर्ट लेके ऊपर की ओर जा रहा है, तो मुझे यहाँ पे क्लियर दिख रहा है, दो ग्रीन कैंडल्स यहाँ पे क्लियर कह रही है कि मार्केट ऊपर की ओर जा रहा है, लेकिन कंफर्मेशन चाहिए मुझे ऊपर जाता हुआ रेड कैंडल देगा। रेड कैंडल का जब ब्रेकआउट ऊपर की साइड में होगा तब मैं वहाँ पे कॉल को बाई करूंगा या फिर पुट को सेल करूंगा, ठीक है। तो आज के दिन जो प्रॉफिट मैंने कमाया वो selling में कमाया, मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में आपको बता दिया है।
कि आज का जो प्रॉफिट है वो मैंने selling में कमाया। अब selling का सिनारियो मैंने क्यों बनाया, क्योंकि मैं ज़्यादातर ऑप्शन buying करता हूँ, तो ऑप्शन buying की बजाय selling मैंने इसलिए चुना क्योंकि मार्केट प्रीवियस कई दिनों से, ठीक है, प्रीवियस डाटा को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए। प्रीवियस में देखिए मार्केट ने गैप अप किया, साइडवेज रहा, ठीक है, और यहाँ पर भी आज के दिन मार्केट ने गैप अप किया एंड मार्केट साइडवेज रहा, फिर डाउन आया, फिर थोड़ा ऊपर आ रहा। तो मेरा जो सिनारियो था वो केवल सिंपल था कि मार्केट इसी रेंज में रहने वाला है, ठीक है। एक हाई इसने सुबह के सुबह बना दिया है एंड लो अभी ये बना के जा रहा है, तो मार्केट इसी रेंज में कहीं ना कहीं रहेगा और मुझे जो प्रॉफिट होगा वो केवल selling में ज़्यादा हो सकता है। अगर मैं buying करूँगा और अगर मार्केट में फास्ट में मूवमेंट नहीं आई तो साइडवेज के कारण मुझे प्रॉफिट हो सकता है थोड़ा मिले, और अगर मार्केट ज़्यादा मूवमेंट नहीं दे पाया तो यहाँ तक मुझे लॉस भी हो सकता है अगर मार्केट इसी छोटी सी रेंज में रहता है।
देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारे लॉस की नहीं है कि भाई हमारा लॉस कितना हो रहा है, लेकिन उससे भी बड़ी प्रॉब्लम मुझे ये लग रही है कि कुछ भाई जिनके पास में पैसा कम है, कम पैसे से trade नहीं कर पाते हैं, भाई दो हज़ार, पाँच हज़ार, एक हज़ार, तीन हज़ार से हम कैसे trade करें। किसी किसी के पास में तो हज़ार पंद्रह सौ के ज़्यादा पैसा ही नहीं है, तो भाई इनसे हम इन द मनी या एट द मनी के ट्रेड्स को कैसे लें। तो जो भी भाई आस्था trade के बारे में नहीं जानते उनको मैं बता दूं, आस्था trade एक अकेला ऐसा ब्रोकर है जो आपको पाँच गुना मार्जिन दे रहा है। पाँच गुने मार्जिन का मतलब है कि अगर आप किसी भी ब्रोकर में मान के चलते हैं पाँच हज़ार रुपये में trade कर रहे हैं और पाँच हज़ार रुपये से जो लॉट आपको मिले हैं, मान के चलते हैं nifty में आपने दो लॉट बाई कर लिए पाँच हज़ार रुपये में और अच्छा खासा प्रॉफिट आप कमा रहे हैं क्योंकि आप इन द मनी में trade कर रहे हैं। लेकिन जब आप आस्था trade यूज करेंगे ना, तो आस्था trade में इन दोनों लॉट्स को आप सिर्फ एक हज़ार रुपये में बाई कर सकते हैं, मतलब कि पाँच गुना कम प्रीमियम आपको पे करना पड़ता है, ठीक है। जो trade आपको पाँच हज़ार रुपये में कहीं पर मिलेगी वही trade आपको एक हज़ार रुपये में यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। तो जब हम पाँच हज़ार रुपये यहाँ पे यूज करेंगे, जैसे कई भाई पूछ रहे हैं कि भाई हम प्रीमियम पूरा यूज करें तो क्या होगा, तो एक हज़ार रुपये में हमारे दो लोट यहाँ पे आस्था में मिल जाएंगे। तो जब हम पाँच हज़ार रुपये यूज करेंगे तो हमारे यहाँ पे दो पंजे दस लोट यहाँ पे आ जाएंगे। nifty में जब हमारे दस लोट आ जाएंगे तो प्रॉफिट भी हमारा पाँच गुना ज़्यादा होगा, ठीक है। कई भाई पूछ रहे थे कि भाई क्या हमारा प्रॉफिट भी पाँच गुना ज़्यादा होगा क्योंकि प्रीमियम हमारा ज़्यादा लगेगा, तो भाई अगर आप पूरी कैपिटल यूज करेंगे तो पाँच गुना प्रॉफिट भी होगा, ठीक है। मैं तो उनके लिए बोल रहा हूँ कि जिन्हें जिनके पास में केवल हज़ार रुपये हैं, जिनके पास में केवल पंद्रह सौ रुपये हैं, जिनके पास में केवल दो हज़ार रुपये हैं, ठीक है, तो वो भाई भी दो हज़ार रुपये से आप यहाँ पे दस हज़ार रुपये की ट्रेड्स को ले सकते हैं आस्था trade में, ठीक है। तो जिनके पास में आस्था trade का अकाउंट नहीं है, जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं आस्था trade में अकाउंट ओपन करना चाहते हैं, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है एंड कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी, वहां पर जाकर आप आस्था trade में अकाउंट ओपन करा सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग बिल्कुल फ्री है, तो जल्दी से जाइए और आस्था में अकाउंट ओपन करा के अपने पाँच गुने मार्जिन का लाभ उठाइए।
तो मैंने Option Selling इसलिए की कि मार्केट में अगर थोड़ी थोड़ी मूवमेंट अगर धीरे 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 ऊपर की ओर गया तो मुझे अच्छा प्रॉफिट होगा। फास्ट में मार्केट में अगर मूवमेंट ऊपर की ओर आएगी तो भी selling में अच्छा प्रॉफिट होगा। लेकिन कॉल बाई मैंने इसलिए नहीं किया क्योंकि मार्केट में अगर धीरे धीरे मूवमेंट आएगी तो कॉल ऊपर की ओर नहीं बढ़ेगा, प्रीमियम वहाँ पे डिके होगा और वहाँ पर मुझे लॉस भी देखने के लिए मिल सकता है, इसलिए मैंने यहाँ पे कॉल को बाई नहीं किया, ठीक है, क्योंकि मेरा सिनेरियो ये नहीं था कि मार्केट में एक फास्ट मूवमेंट देखने के लिए मिलेगी, ठीक है।
तो अभी टाइमिंग मैं आपको बता दूं, यहाँ पर देखिए नौ, ये कौन सी कैंडल है, ग्यारह बज के तीस मिनट की कैंडल, ठीक है, रेड वाली कैंडल, ठीक है, रेड वाली कैंडल के बाद ग्रीन वाली कैंडल, उसके अगली कैंडल जो है ये डोजी टाइप की, ठीक है, ये जो इंडिसीजन कैंडल है, इस कैंडल में मैंने यहाँ पे trade लिया सर, क्योंकि रेड कैंडल का मेरा प्रॉपर ब्रेकआउट हो चुका था, ठीक है। अभी मैं आपको एक कंपेयर और दिखाऊंगा कि अगर मैं ऑप्शन buying कर लेता तो मुझे कितना प्रॉफिट होता, और आज मैंने Option Selling की है दो लॉट से, तो दो लॉट में मुझे कितना प्रॉफिट हुआ है वो सब कुछ मैं आपको दिखाने वाला हूँ। देख सकते हैं मैंने दो हज़ार सात सौ रुपये के आसपास का छोटा सा प्रॉफिट कमाया है। बात करें selling की तो तैंतालीस हज़ार छः सौ का पुट मैंने दो सौ बासठ रुपये पर सेल किया और एक सौ सत्तर रुपये पर मैंने इसको बाई कर लिया था, और सिर्फ दो लॉट से मैंने इसको trade किया है। और अगर मैं इसे पूरे दिन होल्ड करता हूं तो यहाँ पर एक सौ तैंतीस रुपये के आसपास ये गिरा है, तो एक सौ तैंतीस रुपये इसका लो है, मतलब कि कुछ चालीस रुपये के आसपास का प्रॉफिट और मेरा बढ़ जाता। और लेकिन यही एक सबसे बड़ा कारण होता है कि भाई इतना मैं अगर होल्ड कर लेता तो मुझे इतना प्रॉफिट हो जाता। तो हमें कभी भी ये एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी चाहिए कि भाई यार एक सौ सत्तर पे मैंने बुक कर लिया, एक सौ पचास तक आया था, एक सौ चालीस तक आया, फिर एक सौ तीस तक आया, थोड़ा सा और होल्ड कर लेता, बड़ा प्रॉफिट मिल जाता। बड़े प्रॉफिट के चक्कर में ही बड़े लॉसेज होते हैं, ये हमेशा याद रखिए सर। तो जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो को लाइक कर दीजिए, और जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। तो ये मैंने ऑप्शन का चार्ट खोला है तैंतालीस हज़ार पाँच सौ का कॉल, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए वही वाली मूवमेंट है, मार्केट ने डाउनफॉल दिया, फिर ऊपर की ओर गया और रेड कैंडल हमें देखने के लिए मिली। और मैंने जो trade किया था वो ग्यारह बज के तीस मिनट पे किया था, लेकिन ऑप्शन सेल किया था, ठीक है, मैंने पुट को सेल किया था। तो मैं यहाँ पे दिखाना चाहता हूँ आपको कि अगर मैं कॉल को बाई कर लेता तो मुझे कितना प्रॉफिट होता दो लॉट से, ठीक है। तो यहाँ पर हम सपोज करते हैं कि अगर हम यहाँ पर एक सौ अस्सी रुपये के आसपास भी, ठीक है, एक सौ अस्सी, जैसे कि यहाँ पर रेड कैंडल यहाँ पर है, रेड कैंडल का ब्रेकआउट हुआ है इस वाली कैंडल में, तो अगर हम एक सौ अस्सी के आसपास भी इसको बाई कर लेते, चलिए चलिए थोड़ा मान के चलते हैं एक सौ पचहत्तर पे भी अगर हम इसको बाई कर लेते दो लॉट को, ठीक है, तो यहाँ पर अभी देख सकते हैं कि अगर हम पूरा का पूरा होल्ड करें तो दो सौ सत्तावन तक ये मार्केट आया है, ठीक है, दो सौ सत्तावन तक आया है। वैसे वैसे मैंने जो प्रॉफिट बुक किया था वो कुछ इस कैंडल में किया था, ठीक है, मार्केट में, तो दो बज के बीस मिनट के आसपास ही मैंने एग्जिट कर लिया, तो कुछ दो सौ चालीस, ठीक है, ये कुछ दो सौ चालीस मुझे मिलता है यहाँ पे, दो सौ चालीस, लगभग साठ पॉइंट मैं कमा लेता अगर मैं कॉल को बाई करता, जो भी अच्छा प्रॉफिट है, ठीक है, साठ पॉइंट भी अच्छा प्रॉफिट है अगर मैं कॉल को बाई करता तो। लेकिन मैंने पुट को सेल किया है, ठीक है, तो ये मैंने यहाँ पर तैंतालीस हज़ार छः सौ के पुट को यहाँ पर ओपन किया है, पुट का जो प्रीमियम है उसका चार्ट है ये, तो ये चार्ट मैंने ओपन किया है और अभी मैं चलता हूँ कि मैंने कितने पर इसको बाई किया, ठीक है। तो ये रही हमारी ग्यारह बज के तीस मिनट की कैंडल, ठीक है, इस कैंडल में मैंने बाई किया था क्योंकि हमारी जो वहाँ पे चार्ट में रेड कैंडल थी वो यहाँ पे पुट के चार्ट में ग्रीन कैंडल है, क्योंकि मार्केट यहाँ पे गिर रहा है, अगर मार्केट ऊपर जाएगा तो पुट गिरेगा, पुट गिरेगा तो यहाँ पर जैसे ही इस ग्रीन कैंडल का ब्रेकआउट हुआ, ठीक है, तो मेरा जो एंट्री था वो था यहाँ पे दो सौ रुपये का, ठीक है। दो सौ बासठ रुपये पर मैंने यहाँ पे पुट को बेचा था, ठीक है, पुट को बेचा था मैंने, और सिर्फ दो लॉट मैंने बेचे थे सर। और मैंने जो एग्जिट किया वो यहाँ पर दो बज के बीस मिनट के आसपास ये वाली कैंडल में, यहाँ पर देखिए एक सौ बासठ, एक सौ साठ रुपये तक, ये एक सौ साठ, इकसठ के आसपास तक इसने लो लगाया यहाँ पे। फिर ये थोड़ा रिकवर करने लगी ये कैंडल ऊपर की साइड में, तो मैंने 170 का स्टॉप लॉस लगा लिया और मेरा स्टॉप लॉस हिट हो गया और मैंने यहाँ पे प्रॉफिट को बुक कर लिया अपना, ठीक है। तो अभी मैं हम बात करें दो सौ बासठ, ठीक है, और 170 को माइनस करें हम तो दो, ठीक है, 92, ठीक है, 92 पॉइंट्स मैंने option Selling से कमाए। अगर मैं ऑप्शन buying करता तो मुझे मिलते 60 पॉइंट्स, ठीक है, 60 पॉइंट्स। और वो भी 60 पॉइंट क्यों मिले हैं, क्योंकि मार्केट में एक मूवमेंटम आया था फास्ट में लास्ट की साइड में। अब यहाँ पे Bank nifty का चार्ट है ये, देखिए मार्केट यहाँ तक साइडवेज रहा ना, तो इस साइडवेज में ऑप्शन buying में हमें कुछ भी नहीं मिलने वाला था, लेकिन ये वाली जो फास्ट मूवमेंट आई है ना, इस फास्ट मूवमेंट ने हमें थोड़ा सा प्रॉफिट ऑप्शन buying में दिखाया है, ठीक है। बाकी Option Selling की बात करें तो Option Selling हमेशा से ही साइडवेज की वजह से अच्छा प्रॉफिट दे रही थी, फास्ट मूवमेंट की वजह से और भी अच्छा प्रॉफिट मिला। लेकिन buying और selling में इतना ही अंतर है कि buying में आपको साठ पॉइंट मिले क्योंकि वहाँ पर मूवमेंटम के प्रॉफिट मिलता है, लेकिन selling में हमें 92 पॉइंट्स मिले उतनी ही टाइमिंग में, क्योंकि वहाँ पर हमें डिके का भी प्रॉफिट मिलता है। तो यहाँ पर हमने डिके कितना कमाया है, हमने कमाया सर इसमें 30 से 32 पॉइंट का डिके, ठीक है। देखिए यहाँ पर अगर मैं बड़ा टारगेट लेने की कोशिश करता ना, मैंने यहीं पे एग्जिट कर दिया क्योंकि मुझे लगा, ठीक है, मुझे ये लगा सर कि जैसे फास्ट में मूवमेंट यहाँ पे आई है और प्रॉफिट हमें दिखा है, वैसे ही फास्ट में मूवमेंट जैसे कि यहाँ से इस रेंज से मार्केट गिरा, ऐसे ही कुछ और गिर सकता है, और मार्केट उसके बाद गिरा भी, फिर दोबारा से रिकवर किया। लेकिन देखिए किसी को भी कभी भी ऐसी कोशिश नहीं करनी चाहिए कि हमें भाई बॉटम पे बाई करना है और टॉप पे सेल करना है, भाई इसी के चक्कर में लॉसेज होंगे और कुछ नहीं है, ठीक है। बॉटम पे मैंने भी बाई नहीं किया, मैंने यहाँ पे आके बाई किया कॉल को, और मार्केट नीचे की ओर गया भी, लेकिन कुछ खास लॉस नहीं दिखा मुझे क्योंकि मैंने Option Selling की थी। buying में खास लॉस था, ठीक है, buying अगर मैं करता तो यहाँ पे मुझे लॉस दिखता, लेकिन Option Selling की वजह से यहाँ पे लॉस ज़्यादा नहीं दिखा, कुछ आठ दस पॉइंट के आसपास का लॉस होगा। उसके बाद मार्केट साइडवेज की वजह से अच्छा प्रॉफिट मिला मुझे, ठीक है। लेकिन मैंने कभी ये नहीं सोचा कि मार्केट में मुझे यहाँ तक का प्रॉफिट चाहिए, मैंने तो ये भी एक्सपेक्ट नहीं किया था, ठीक है। मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि इसी रेंज में, ठीक है, यहाँ पर ये रेजिस्टेंस, अगेन मार्केट यहीं पर रेंज घुमा रहा है, अगेन मैं तो ये सोच रहा था कि इसी रेंज में मार्केट घुमाएगा और मुझे प्रॉफिट मिलेगा, लेकिन मार्केट ने एक बड़ी मूवमेंट ऊपर की साइड में दी तो मैंने यहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लिया। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि आप किसी भी स्ट्रेटजी को यूज करिए, सुपर ट्रेंड को यूज करिए। मैंने कल के दिन आपको एक बारह बजे वाली कैंडल बताई थी, देखिए यहाँ पे बारह बजे की कैंडल है और इस कैंडल का जैसे ही ऊपर की साइड में ब्रेकआउट हुआ, स्टॉप लॉस नीचे को, और देख सकते हैं अच्छा प्रॉफिट मिला है ऊपर की साइड में, Option Selling में भी मिला है, ऑप्शन buying में भी मिला है, स्कैल्पिंग में भी मिला है। लेकिन आप लोग स्ट्रेटजी यूज करते कहाँ हैं सर? आपको डेली नई स्ट्रेटजी चाहिए तो भाई हमें तो वीडियो बनानी है, तो मैं आपको डेली स्ट्रेटजी देता भी हूँ। लेकिन अगर आप किसी भी एक स्ट्रेटजी पर रेगुलर और कंसिस्टेंसी के साथ में अगर आप काम करेंगे ना, तो आपको रियल में एक अच्छा प्रॉफिट मिलता रहेगा। तो ये जो वीडियो आप देख रहे हैं, इस वीडियो से एकदम प्रीवियस वीडियोज़ जो हैं, जो दो वीडियोज़ हैं, वो मैंने एक सुपर ट्रेंड के ऊपर बनाई है, ठीक है, एक मैंने बारह बजे वाली कैंडल के ऊपर बनाई है। दोनों ही वीडियो बहुत ही काम किए हैं, तो आप उनको जाकर देख सकते हैं। बाकी बात करें GRCB strategy की, तो यहाँ पर जैसे रेड कैंडल का ब्रेकआउट हुआ, यहाँ पर मैंने प्रॉफिट बुक किया, तो GRCB की लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन डाल देखी है, वहाँ से आप GRCB को भी देख सकते हैं, डिटेल में समझ सकते हैं। तो जो भी लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ आज की इस वीडियो से शायद आपको कुछ सीखने के लिए मिला होगा। आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम। और वीडियो को स्किप करके ना देखें क्योंकि आपको कुछ ना कुछ यहाँ पर सीखने के लिए मिलेगा। तो वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करना चाहिए, इसलिए डायरेक्ट वीडियो को शुरू करते हैं।